Very good morning, good afternoon, good evening my dear friends. स्वागत है आप लोगों का। तो एक अपडेट देना आपको कि श्रीलंका ने ETA को हटा के उसे रिप्लेस किया है E-Visa system से, एक प्रॉपर E-Visa system से। तो उसके बारे में हम बात करते हैं कि जो स्कीम है इन्होंने आज से यानी कि 17 अप्रैल से लॉन्च की है, जो कि मुझे अगर मैं देखूं इसके बारे में बात करूं, मेरी क्या ओपिनियन है, तो I think it's useless and pointless, लेकिन ऐसा किया है इन्होंने। तो इन्होंने क्या किया है कि जो अपना गवर्नमेंट पोर्टल है उसको इंटीग्रेट कर दिया VFS ग्लोबल की साइट के साथ। तो आप जब इनकी साइट पे जाएंगे वो रिडायरेक्ट करेगा आपको VFS ग्लोबल के पेज पर, और वहां जाके जो है आपको बेसिकली अपनी एप्लीकेशन जो है फिल करनी पड़ेगी, स्टार्ट करनी पड़ेगी। अब इससे पहले जो है मैं आपको इनका ऑफिशियल सर्कुलर पढ़ा देता हूं, आप पहले उसको देख लें। इसके बाद मैं बात करूंगा कि क्या ये इंडियंस के लिए visa free है या नहीं है, इसका कोई फ़ायदा है या नहीं है। जिन लोगों ने ऑलरेडी अपना ETA अप्लाई कर दिया है, अच्छी बात है। और ये जो स्कीम है इनकी ETA की, मैं बता दूं आपको कि 30 अप्रैल तक वैलिड है, 30 अप्रैल तक वैलिड है। तो उससे पहले जो लोग जाना चाहते हैं अप्लाई कर लें। आ, लेकिन अभी मुझे ये देख के अच्छा नहीं लगा, तो उसका जो आउटकम है वो मैं आपको बाद में बताने लगा हूँ। आपको I just give you walk through इसी वीडियो के अंदर कि कहाँ से कैसे अप्लाई करना है आपको, वो भी आपको पता लग जाएगा। तो फटाफट से मैं जो सर्कुलर है आपको आ, वो यहाँ पे पढ़ा देता हूँ, आप इसे स्क्रीन पे भी प्लीज़ देख लें। Uh, सबसे पहले तो एनेक्सचर 1 है इनका, जिसके अंदर इन्होंने डिफरेंट प्राइसिंग रखी है डिफरेंट टाइप ऑफ वीज़ास की। तो जैसे कि स्टैंडर्ड टूरिस्ट वीज़ा है for 180 days for और each stay is restricted for 60 days at a time. आप 60 दिन uh, रह सकते हैं कंट्री में, मतलब यानी कि 6 महीने का वीज़ा, लेकिन एट अ टाइम छः साठ दिन आप रह सकते हैं कंट्री में। फॉर कंट्री ऑफ सार्क या uh, जो सार्क कंट्रीज है उनके लिए 35 USD कॉस्ट है। Uh, जो नॉन सार्क कंट्रीज है जैसे कि यूएसए हो गया फॉर इंस्टेंस, तो उसके लिए 75 डॉलर्स है। For Singapore, Maldives, Republic of Czech, Seychelles and exemption from fees, तो इनको कोई फीस uh, नहीं देनी है। 1 year multi entry visa tourist की कॉस्ट इन्होंने दी है लगभग कुछ 200 डॉलर है। और तो आप इसको अच्छे से देख लें एक बार, इसका जो लिंक है पूरा मैं अपने कम्युनिटी पेज पर डाल दूंगा, स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं अच्छे से। और अगर एक एक साल का वीजा लेते हैं यहाँ पे, सॉरी 10 साल का अगर आप वीजा लेते हैं तो उसकी हज़ार यूएसडी कॉस्ट भी जा सकती है। एनीवेज, ये हमारा पॉइंट ऑफ कंसर्न नहीं है इस वक्त कि इसकी कॉस्ट क्या है, लेकिन हाँ एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप ट्रांजिट करते हैं, ट्रांजिट थ्रू अ पोर्ट और airport of Sri Lanka and enter the country, दो दिनों के लिए तो कोई चार्ज आपको नहीं देना होता अगर आप फिल करते हैं। To transit through a port of Sri Lanka and enter the country for excursion, मतलब 4 दिन, 5 दिन, 2 दिन से ऊपर अगर आप जाते हैं तो उसकी 25 डॉलर आपको कॉस्ट यहाँ पे देनी पड़ सकती है, ठीक है ना। अब जो सर्कुलर है आप वो भी पढ़ लें। All arrangements have been made to commence the implementation of new visa methodology and online methodology of the Department of Immigration and Immigration with effect from 17th of April 2024. The new visa uh, method, relevant fees requirements to be met and the period of staying in Sri Lanka have been published in the Extraordinary Gazette uh, number 2360/24 dated uh, 27/11/2023 में इन्होंने ये डाला होगा, लेकिन ये इंप्लीमेंट 17 अप्रैल 2024 से हो रहा है, ठीक है ना। Royal Gazette may be downloaded from the website so and so. Anyways, arrangements have been made together with GBS Technology Service and IVS, actually गलत दिया है, it's actually VFS Global Institute to implement the e-visa system. Um, the online methodology to be introduced in lieu of ETA electronic travel authorization, ये important point है, uh, implemented at present, um, and its web link has been mentioned below, जो कि है W W W Sri Lanka e visa dot I, um, L K, sorry, ठीक है। सो, अब जो है ये सर्कुलर है, अब मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूं। तो अब मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूं, मैं इस, अगर आप देखना चाहते हैं आगे वीडियो देखें, आपकी मर्जी है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि अब क्योंकि इन्होंने इंटीग्रेट कर दिया है थर्ड पार्टी कंपनीज के साथ, जैसे VFS ग्लोबल के साथ, तो वीज़ा फीस 30 अप्रैल तक तो ज़ीरो है। जो गवर्नमेंट फीस है, वीज़ा फीस है, वो तो ज़ीरो है, इमिग्रेशन की फीस जो होती है वो ज़ीरो डॉलर है। लेकिन इसके साथ क्योंकि अब आप, अ, VFS ग्लोबल के थ्रू अप्लाई करने लगे हैं, तो यहाँ पे सर्विस चार्जेस जो हैं एप्लीकेबल हो जाएंगे, जिसकी कॉस्ट बनेगी लगभग कुछ अठारह डॉलर के आसपास and some cents. Plus convenience fees, क्योंकि आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो उसकी एडिशनल कॉस्ट है तीन डॉलर ग्यारह सेंट्स। तो मेरे हिसाब से इस, अ, ETA का या ई वीज़ा सिस्टम का कोई भी फायदा नहीं है। और अगर ये क्लेम कर रहे हैं कि 15 दिन के लिए आप एडिशनल, मतलब यानी कि 30 अप्रैल तक ट्रैवल कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो it doesn't make hardly make any difference to the people, क्योंकि जो पुराना पोर्टल था उसके थ्रू हम, हमें कोई भी कॉस्ट देनी नहीं पड़ती थी, आराम से हम निकाल लेते थे ETA का लेटर और वहाँ ट्रैवल करते थे। लेकिन यहाँ पे अब VFS के थ्रू अगर आप अप्लाई करते हैं तो सर्विस चार्ज जो है थर्ड पार्टी वो तो अपने लेगी। तो इसलिए ये हमारे लिए, अ, अगर हम देखें इसकी टोटल कॉस्ट इक्कीस डॉलर के आसपास पड़ जाएगी, जो कि फ्री वीज़ा है, उसके बावजूद हमें इक्कीस डॉलर की कॉस्ट पड़ रही है, जो कि हमें एक स्टैंडर्ड वीज़ा जब हम लेते थे, जब वीज़ा स्कीम नहीं थी, वीज़ा फ्री स्कीम नहीं थी इनकी, तो उस दौरान हम सिर्फ बीस डॉलर देते थे और कुछ टाइम से हम कुछ भी, अ, जो है पैसा नहीं दे रहे थे इसकी ETA का। लेकिन अब, अ, इसकी कॉस्ट सर्विस फीस एटलीस्ट आपको देनी पड़ेगी 30 अप्रैल तक। उसके बाद, अ, मुझे नहीं लगता कि ये आगे वीज़ा को फ्री रखेंगे, हो सकता है एडिशनल कॉस्ट ये पंद्रह बीस डॉलर की गवर्नमेंट अपनी लगा दें and plus on the top of VFS। तो वो हम आगे चल के देखते हैं पोस्ट अप्रैल थर्टीएथ। लेकिन अभी तक का ये अपडेट था और आप स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, just give you walk through कि कहाँ से कैसे अप्लाई करना और एग्जैक्टली मैं क्या देख पा रहा हूँ स्क्रीन पर और आप क्या देखते हैं बाद में। Let's see that. Okay, चलिए देखते हैं किस तरीके से आप श्रीलंका का नया ई वीज़ा अप्लाई करते हैं। कि साइट से इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और थोड़ा सा अगर हम नीचे जाएं आप पढ़ सकते हैं e visa waiver fees waiver scheme has been introduced for citizens of China, India, Indonesia, Russia, Thailand, Malaysia and Japan with immediate effect until April 30th, 2024, last date of arrival for tourism only. ठीक है ना। अभी क्या करते हैं, अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं और सबसे पहले आपको साइन अप करना पड़ेगा इसके लिए, जो कि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। आपको मैं सीधा स्ट्रेट, अ, अंदर लेके चलता हूँ इस पूरे पोर्टल के अंदर और आप I just give you walk through कि किस तरीके से आप अप्लाई करते हैं। तो ऐसे रजिस्टर करना होता है, ईमेल आईडी डालना होता है, मोबाइल नंबर डालें और नेशनैलिटी सेलेक्ट करें, ओटीपी आएगा आपकी ईमेल आईडी पे और आपको वो चूज़ करके साइन अप करना है। ये मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं ऑलरेडी साइन अप कर चुका हूँ। तो अब मुझे करना ही है नेक्स्ट स्क्रीन पे कि मैं फटाफट से साइन इन करता हूँ, ठीक है।
रजिस्टर करने के बाद। तो ये देखिए पेज आ गया। अब मैंने यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल दिया है और ओटीपी मेरे ईमेल आईडी पे दोबारा आ जाएगा, सेंड ओटीपी। अब ये देखिए ऊपर मैसेज भी आ गया मुझे। अब मुझे अपना मेल बॉक्स खोलना और यहाँ पे मेरे पास वन टाइम पासवर्ड आएगा और नीचे मेरे को ओटीपी कॉपी करके वहाँ पेस्ट कर देना है। तो ये देखिए ये मैंने डाल दिया एंड साइन इन, ठीक है जी। अब हम इस पेज पे आगे जाते हैं, जब थोड़ा सा टाइम लगेगा लोड करने में, आज पहला दिन है। तो यहाँ ऑलरेडी मैंने फाइल अपनी सबमिट कर रखी थी तो मैं उसे कंटिन्यू कर रहा हूँ, तो खोल के दिखा देता हूँ। एग्जैक्टली फर्स्ट पेज से हम शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले चलते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वाले पेज पे। यहाँ पे आपको अपनी नेशनैलिटी डालनी है, कंट्री ऑफ रेजिडेंस डालना है, वीज़ा टाइप कौन सा आप ले रहे हैं, non resident visa of course आपका वीज़ा कैटेगरी टूरिस्ट है, बहुत सारी कैटेगरीज हैं इसमें चूज़ कर सकते हैं। मैं टूरिस्ट चूज़ कर रहा हूँ। सेलेक्ट योर ये जो पर्पज़ आपका, साइट सीइंग एंड हॉलीडेइंग, सब वीज़ा टाइप। तो यहाँ पे आपको चूज़ करना है जब तक फ्री है तीस अप्रैल तक, thirty days single entry visa, ठीक है। यहाँ देखिए मैसेज भी पढ़ सकते हैं, the visa category can be selected if your arrival date is और और before thirtieth of April twenty twenty four. नहीं तो आप और कैटेगरी का वीज़ा चूज़ करेंगे तो आपको पेमेंट लग सकती है एडिशनली। अब मैं आगे नेक्स्ट पेज पे जाता हूँ, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना शुरू करता हूँ। तो यहाँ सबसे पहले मैं अपने जो पासपोर्ट साइज कलर्ड फोटोग्राफ है वो मुझे यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। तो उनका प्रोसेस बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। जो ईटी की साइट थी वहाँ से आप अप्लाई ना करें, अपलोड कर दें इसको। ये डमी फाइल्स हैं जो मैं अपलोड कर रहा हूँ। इसके बाद ये हो गया, देखा आपने कि ये रेड ग्रीन टिक आ गया। अब मैं यहाँ पे जो पासपोर्ट की जो डमी है वो भी लगा देता हूँ एक, और एडिशनल डॉक्यूमेंट्स को सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स वो दिखा सकता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। अभी यहाँ पे मुझे पासपोर्ट की डिटेल्स डालनी है, एग्जैक्टली जो पासपोर्ट पर दिए हैं वही मुझे यहाँ पे डालनी है। फटाफट से डालते हैं। डेट ऑफ इशू आप देख सकते हैं, date of expiry, date of birth, title mister, your name, given name and as per your passport, surname, ठीक है, ये मैंने डाल दिया है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और यहाँ पे आपको जो है अपना पर्सनल ईमेल आईडी दोबारा से डालना है और सेम डालें जैसे आपने रजिस्टर किया था, तो वो मैं डाल देता हूँ। कंट्री कोड, मोबाइल नंबर दोबारा से आप डालेंगे, कंट्री कोड और व्हाट्सएप नंबर आपको, मतलब वही अगर आपका मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप नंबर भी इनेबल्ड है तो व्हाट्सएप भी इनेबल्ड है तो आप वो यहाँ पे डालें, ठीक है ना। सोशल मीडिया के लिंक्स ये मांग रहे हैं, ज़रूरी नहीं है, ये मैंडेटरी फील्ड्स नहीं, जो रेड एस्ट्रिक्स दिया बस आपको वही भरनी है। चलिए अब मैं यहाँ से कुछ भी कॉपी करके डाल देता हूँ, सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। तो date of arrival in Sri Lanka additional details में आपको डालना है। Port of entry Bandaranaike international airport में कोलंबो एयरपोर्ट चूज करता हूँ, यानी कि ड्यूरेशन और during your stay in Sri Lanka your place of stay will be. तो होटल का नाम मुझे यहाँ पे डालना है, होटल में स्टे करूँगा, type of accommodation, date of proposed departure from Sri Lanka, कब मैं छोड़ूंगा कोलंबो होटल, होटल का एड्रेस देना है और होटल का कॉन्टैक्ट डिटेल्स अगर हैं आपके पास तो वो दे दें, नहीं तो गूगल से कॉपी करके आप यहाँ पे पेस्ट कर दें। अब जो पॉइंट ऑफ कंसर्न है मेरा वो नेक्स्ट पेज पे है, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। Let me just finish it up और सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद कुछ भी डाल रहा हूँ मैं रैंडमली। ये देखिए होटल के जो है आपको फ़ोन नंबर कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालनी है।
एक चीज़ और कि अगर आप एडिशनल आपके साथ लोग जा रहे हैं तो उनका ऐड एप्लीकेंट का ऑप्शन भी आपको नीचे मिल जाता है। ये देखें आप, ये मैंने डाल दिया नंबर और यहाँ ऐड एप्लीकेंट का ऑप्शन है, पर अभी हम सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे मैं डिक्लेरेशन देता हूँ, उसके बाद आप देखें वीज़ा फ़ी तो ज़ीरो यूएसडी है, लेकिन सर्विस चार्जेस हैं अठारह डॉलर पाँच सेंट्स और तीन डॉलर ग्यारह सेंट्स है कन्वीनियंस फ़ीस यहाँ पे। तो टोटल इक्कीस डॉलर इकसठ सेंट एटी वन सेंट्स जो है आपको यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। Alright my dear friends, thank you so much for watching this video. ये अपडेट जो है सबके साथ शेयर कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो लोग इंटरेस्टेड हैं अभी भी श्रीलंका जाने में। इस किस्म के ट्रैवल अपडेट्स आपको मेरे चैनल के थ्रू मिलते रहते हैं और आगे भी मिलते रहेंगे। लेकिन जाने से पहले इस वीडियो को लाइक भी करते हुए जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे for more travel content through this channel the travel man today. And I see you once again. Good bye and take care.